So yes, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में एक न्यू जॉब वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो कि आ रहा है टोरेंट पावर की तरफ से। जिस प्रकार से टाटा पावर कंपनी है उसी प्रकार से टोरेंट पावर कंपनी है जो कि डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन डिपार्टमेंट में इसका वर्क है। इसमें ऑफ कैंपस ड्राइव है, Diploma Engineer Trainee की पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें डिप्लोमा के फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बता दें डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल वालों के लिए वैकेंसी है, 2023 के पास आउट कैंडिडेट एलिजिबल हैं और अगर आप इसके पहले के भी पास आउट है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, कैसे सिलेक्शन होगा, इंटरव्यू में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे और इसी वीडियो में आपको अप्लाई करके भी दिखाएंगे। तो आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार से टेक्निकल फील्ड से जॉब अपडेट पाने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वैकेंसी निकाली गई है टोरेंट पावर की तरफ से निकाली गई है। We are hiring Torrent Power Limited Surat distribution, यानी कि आपका जो जॉब लोकेशन होने वाला है वो गुजरात सूरत में आपका जॉब लोकेशन होने वाला है। यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है, तो जिसमें भी आप एलिजिबल होंगे, इंटरेस्टेड होंगे, उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं department distribution, customer service, warehouse और मीटर मैनेजमेंट में वैकेंसी निकली है जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए, जिसमें अगर आपके पास डिप्लोमा है इलेक्ट्रिकल ब्रांच से और एक या दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें वैकेंसी निकली है डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वालों के लिए, जिसमें क्वालिफिकेशन मांगा गया है आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से और इसमें देखिए किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। फ्रेशर पास आउट 2023 के पास आउट है तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर बाकी जितनी भी वैकेंसी है यहाँ पर इसमें हायर लेवल का एजुकेशन मांगा गया है और एक्सपीरियंस भी मांगा है, तो उसको हम यहाँ पर नहीं देखेंगे। अब सीधे बात करते हैं हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर, मतलब कि आपका एकेडमिक क्वालिफिकेशन किस प्रकार से होना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं for distribution, customer service, warehouse, meter management और डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल वालों के लिए आपका टेंथ और डिप्लोमा में आपके पास मिनिमम पचपन परसेंट मार्क होना चाहिए और किसी भी प्रकार का आपका कोई भी एकेडमिक गैप नहीं होना चाहिए। और आपका जो डिप्लोमा या टेंथ है आपका किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या किसी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से होना चाहिए, तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। लगभग आपका जूनियर इंजीनियर का पोस्ट होगा, फ्रेशर कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो जितने भी डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट हैं 2023 में पास आउट हुए हैं वो इस फॉर्म को जरूर से अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई कैसे करना है वीडियो के अंत में बताएंगे। अब हम बात कर लेते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसमें सैलरी क्या होगा और किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में उसके मतलब कि जब इसका इंटरव्यू होगा तो किस टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टोरेंट पावर में आपका जो सैलरी होगा Diploma Engineer Trainee के तौर पे, वो आपका सैलरी जो होगा वन पॉइंट एट एट लाख से फाइव पॉइंट फाइव लैक्स हो सकता है। ये यहाँ पर आपको जो सैलरी बता रहे हैं वो आपको एस्टिमेट सैलरी बता रहे हैं, यानी कि नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं किया गया, लेकिन जो नॉर्मली टोरेंट पावर में डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियर यानी कि जो डिप्लोमा के बेस पे एंट्री वाला पोजीशन होता है आपका डिप्लोमा ट्रेनिंग की, वहाँ आपका जो सैलरी होता है वो आपको स्टार्टिंग में थ्री एल पी आपको देखने को मिल जाएगा। यानी कि अगर हम एस्टिमेट टेक होम सैलरी की बात करें, यानी कि आपका जो कटपिट का जो आपको सैलरी मिलने वाला है वो इक्कीस हज़ार छः सौ अठहत्तर से आपका तेईस हज़ार एक सौ छाछठ के रुपये के बीच में आपका हो सकता है। मतलब कि आपको इक्कीस या बाईस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी देखने को मिलेगा जब आप Diploma Engineer Trainee की पोस्ट पे होंगे। और जैसे जैसे आपका इस सैलरी में इंक्रीमेंट होगा वो लगभग फाइव लैक्स पर एनम आपका जा सकता है। अब बात करते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस का। अप्लाई करने के बाद इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपका रिज्यूम अगर शॉर्टलिस्टेड होगा, यहाँ पर आपको पहले ही बता दे रहे हैं सबका रिज्यूम शॉर्टलिस्टेड नहीं होता है, तो रिज्यूम आपको इस प्रकार से बनाना है ताकि एक बार ही एचआर आपको रिज्यूम को देखे तो आपका रिज्यूम जो है वो शॉर्टलिस्टेड हो जाए। तो आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्टेड होगा। इसके बाद इसमें दो राउंड इंटरव्यू होते हैं, टेक्निकल वन और टेक्निकल टू करके। दोनों ही राउंड में आपको एक होता है मतलब आपका पर्सनल इंटरव्यू होता है और दूसरा इंटरव्यू जो होता है आपका जिस भी इलेक्ट्रिकल से अप्लाई करेंगे तो इलेक्ट्रिकल के ही क्वेश्चन आपको इंटरव्यू में देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में, मतलब कि जब इंटरव्यू होता है तो किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन है, इसको हम पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर सेंड कर देंगे। इस टाइप के क्वेश्चन से ही आपको प्रिपेयर करना है। आप किसी भी इंटरव्यू के लिए जाएंगे, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल अगर आप किए हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल होगा। ठीक है, यहाँ पर जैसे पूछा गया why high voltage perform preferred for transmission of electrical power, यानी कि इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसमिशन के लिए हाई वोल्टेज को क्यों प्रीफर किया जाता है, ये क्वेश्चन है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है इसमें what are the various ways of distribution transformer protection, मतलब कि डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन जो होता है वो उसका मतलब कि क्या क्या तरीके हैं डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर के प्रोटेक्शन के लिए। तो ये आप लोग डिप्लोमा में पढ़े होंगे, इसका आंसर आपको जो क्वेश्चन पूछेगा एचआर वहाँ पर इसके क्वेश्चन का आंसर आपको देना होगा। ठीक है, फिर यहाँ पर देखिए किस टाइप क्वेश्चन है, rating and specification of different electrical equipment which you have, मतलब कि जो भी इक्विपमेंट लगते हैं उसका रेटिंग एंड स्पेसिफिकेशन क्या होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर ओम्स लॉ के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, इसके बाद देखिए पूछा गया है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू में पूछा गया था क्वेश्चन ये, how do communicate communication occurs through power lines. ठीक है, पावर लाइन, ठीक है, किस प्रकार से कम्युनिकेट करती हैं, इस प्रकार इस क्वेश्चन पूछा गया था। और नेक्स्ट इसमें आपका पावर डिस्ट्रीब्यूशन के रिलेटिव से क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन से ही ज़्यादातर क्वेश्चन होते हैं। तो आपको इस प्रकार के क्वेश्चन तैयार करके जाना है। बाकी आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अगर आप किए हैं डिप्लोमा से तो किस प्रकार के क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, उस हिसाब से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। बाकी अब चलिए बता देते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। अब देखिए यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने का कोई लिंक नहीं है, इसके लिए आपको क्या करना होगा बता देते हैं। देखिए कॉन्टैक्ट रिक्रूटमेंट टीम दिया गया, candidate may forward their updated CVs on below email address on or before तीस नौ दो हज़ार तेईस, यानी कि तीस तारीख के पहले आपको इस ईमेल आईडी पर आपको अपना रिज्यूम, लेटेस्ट जो रिज्यूम होगा आपका, वो आपको इनको फॉरवर्ड कर देना है। जो आपका सीवी या रिज्यूम जो भी है आपके पास, उसको फॉरवर्ड कर देना है, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है V A I S H A L I M A I S U R I A at the rate Torrent power dot com. ये टोरेंट पावर की ऑफिशियल मेल आईडी है एच आर का। इनके पास आपको अपना रिज्यूम भेज देना है। रिज्यूम भेजने के बाद आपका प्रोफाइल अगर शॉर्टलिस्टेड होता है तो आपके पास मेल आ जाएगा कि आगे का प्रोसेस क्या है। अगर वो ऑनलाइन इंटरव्यू रखेंगे तो आपको ऑनलाइन ही सब कुछ देना होगा। बाकी अगर ऑफलाइन इंटरव्यू होता है तो इस एड्रेस पर आपको जाकर इंटरव्यू देना होगा, ठीक है। जहाँ तक ये ऑफ कैंपस ड्राइव है तो ये ऑनलाइन ही इंटरव्यू होगा, लेकिन शॉर्टलिस्टेड होने के बाद आपके पास अगर आप शॉर्टलिस्ट का मेल आता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं हमको, उसी हिसाब से आपको हम जानकारी दे देंगे, ठीक है। तो इस मेल, ये जो मेल आईडी है इसको हम अपने डिस्क्रिप्शन में या फिर टेलीग्राम पर भेज देंगे। इसी पर आपको अपना सीवी भेजना है। और कैसे भेजना है, अगर आता है आपको तो भेज दीजिएगा, नहीं तो हम WhatsApp GROUP में अलग से बता देंगे, टेलीग्राम पर भी बता देंगे कि कैसे सीवी को भेजना है। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसमें आप लोग जरूर से अप्लाई कर दीजिएगा, काफ़ी अच्छी कंपनी है और काफ़ी अच्छा इसमें ग्रोथ भी होता है।